प्रधान मंत्री गुण्डे के बाद तो मैं स्वयम तो कई बार यहां पर आया लेकिन इतनी बड़ी संख्या में इंडियान अमेरिकन समुधाय के लिए वाइड हुष के द्वार आज पहली बार खोले गए हैं आज खिर्धी बार आ पुण्दे खिर्धान आज रहें के लिए यहां में इयति ने जोड़ी के लिए अचैनली प्रेख दोश कि अधिवन देख वाइड हैं अधर में किन अचैनल मिनस्टर आफ का में इन इन वाइड में वाइड हैं बार व्यूट मिन अचैनली इंड for the Indian-American community in such large numbers. The people of the Indian community are enhancing India's glory in the US, through their talent, hard work, and dedication. You are the real strength of our relationship. I thank President Biden and Dr. Jill Biden for the honor you have been given today. I think I can't thank him enough for this. Friends, and America, and both the same and the same state, are recognized for the people of the country. दोनों देशों के समिधान उसके पहले तीन शब्द और जैसा राश्पती बाइडन डेबिग जिसका उलेग किया वीज़ पीपल हम दोनों देश अपनी विवीतिता पर गर्व करते हैं हम सर्व जन हिताए, सर्व जन सुखाए इस मुल्भूच सिध्धान में विष्वास रखते हैं The societies and institutions of both India and the U.S. are based on democratic values. The constitutions of both countries begin with the following three words. We, the people, as President Biden just mentioned. Both of our countries take pride in their diversity. Both of us believe in the fundamental principle of in the interest of all, for the welfare of all. Post-Covid काल में, World Order एक नया रूप ले रहा है. इस कालखन में, भारत और अमेरिका के मित्रता पूरे बिश्व के सामर्थ को बढ़ाने में पुरक होगी. ग्लोबल गुड के लिए बैश्विक शांती, स्थिर्ता और समृद्ध के लिए दोनो देश साथ मिलकर काम करने के लिए प्रतिवद्ध है. हमारी मजबूत स्ट्राटेजिक पार्टरशिप देमोक्राशी की ताकत का स्पस्त प्रमान है. हमारी मजबूत स्ट्राटेजिक प्रमान है.